सिटेट के लिए Mathematics का यह सेशन जिसमें पिछले क्लास में सिक्षन को लेकर मैंने सलेबस की सुरुवात किया और मौखिक रूप से स्पेशली गणित सक्षन समंदी मुद्दों को लेकर जो पार्ठेकरम रहा उस पार्ठेकरम को लेकर हमने बात किया और इसी पर्टिकुलर को फिर आगे बढ़ाते हैं वहां से जहां पर मैंने पिछले क्लास में मैंने शुरुवात किया था एक टॉपिक गडित की प्रकृती नेचर आफ मैथमेटिक्स गडित की प्रकृती के अंतरगत कौन-कौन से हेडिंग हमें पढ़ने हैं उसके कस्यारे हेडिंग मैंने लिख वाया था उन सभी हेडिंग पर एक क्रम के बाद क्रम से पूरा एक एक पार्ट पर डिस्कस करेंगे अगला हेडिंग जहां पर मैंने ये छुड़ा था सिक्षार्थी केंद्रित दिरिष्टिकॉन और सिक्षकेंद्रित दिरिष्टिकॉन समझ गए हैं आप जब विद्यार्थी केंद्रित कख्षा की बात होती है तो ऐसी कख्षा जिसमें विद्यार्थी अधिगम का केंद्र हो विद्यार्थी क्या हो अधिगम का केंद्र हो और चात्र सहयोग की भूमिका में हो ध्यान से सुनिए विद्यार्थी जो है अधिगम का केंद्र हो और जो अध्यापक हूँ सहयोग की भूमिका में रहे मतब गाइड का काम करें पत्ध प्रदर्शक का कारे करें अर्थात यह है एक ऐसी पद्धती होती है जिसमें पूरी कक्षा के दोरान विद्यार्थी सक्री होता है विद्यार्थी केंद्रित कक्षा वो होती है जिसमें बालक के इंट्रेस्ट उनकी रुचियों और उनकी छमताओं का ख्या लखा जाता है मतब बालक का इंट्रेस्ट क्या है वो किस तरीके से गणित को सीखता है कि पहलियों के माध्यम से सीखता है कि कहानियों के मा अध्यापक विद्यार्थी की छमता का ख्या लखे और उसकी रूची का ख्या लखे तभी वह सिक्षार्थी के इंदित कक्षा होगा ऐसानी कि अध्यापक अपने तरीके से सिक्षन कारे कर रहा है जैसे अध्यापक जब लेक्चर की भूमिका में होता है जब अध्यापक व् ही सक्री होता है छात्र तो वहां पर पैसी उलनर होते हैं कि वह सांत हो के सुनते हैं इसका दोस्त यह होता है कि हो सकता है कि कख्षा के दौरन पालक का ध्यान थोड़ी दर से कख्षा से हट जाए मतलब विद्यार्थी कख्षा में तो हो लेकिन ध्यान कख्षा से बाहर हो जा कुलमिला के विद्यार्थी केंदित कक्षा क्या है संखेप में आप से पूछे तो पहले आप तो ये बताएंगे कि इसमें बालक अधिगम का केंद्र होता है और अध्यापक सहयोग की भूमिका में होता है दूसी बात इस सिक्षण पध्धती में, मतब जिसमें बालक केंद्रबिंदु होता है, इसमें बालक अपने ब्यक्तिगत, प्रेक्षण, निरिक्षण, अनुभो और गड़ना के आधार पर निसकर्स निकालता है, मतब बालक खुद प्रियोग करता है, आपजर्व करता हुआ चलता है, और जब प्रियोग करते हुए निरिक्षण करता है, तो उसका अनुभो भी प्रियोग के साथ जुड़ता है, उसके बाद वह जो निसकर्स निकालता है, वह जल्दी भूलता नहीं है, क्योंकि क्रिया केंद्रित मध्यम वह होता है, जिसमें सीखी हुई ग्यान इसपस्ट ह होता है, और अस्थाई होता है, अध्यापक, स्वरी, बाल केंद्रित कक्षा के अन्य गुड़ की बात करें, तो यह गुड़ है कि इसमें बालक की छमताओं की रुचियों का ख्या लखा जाता है, तो इनहीं सब बातों पर आये कुछ फोकस करते हैं, दोनों कक्षाओं में क्या फरक है, तो जब सिक्षा केंद्रित दिश्चिकोन की बात करते हैं, अध्यापक केंद्रित कक्षा की बात करते हैं, तो सिक्षा क सक्री है, एक सिखन थोड़ा जूम कर देंगे, ठीक है, अध्यापक केंद्रित दिश्चिकोन की बात करें, तो आप कहेंगे सिक्षा क स प्रक्री हैं और सीखने की प्रक्रिया को निर्देशित करते हैं जैसे जब व्याख्यान देने की बात आती है कि थोड़ा सब में अपने लिए जगह बना लो ताकि इस पॉइंट को कुछ समझा दो एक सेकेंड चलिए अभी ध्यान से सुनिएगा अध्यापक केंद्र दिश्चकोंड की बात करें तो अध्यापक केंद्र बिंदु होता है और जो स्टूडेंट होते हैं यह पैसिव लर्नर होते हैं थोड़ा ध्यान सुनिएगा आप इसके प्रस्ण भी करेंगे यह हमने एस लिखा है यह जहां स्टूडेंट है तो अब यह नहीं कहना कि स्टूडेंट जो है टीचर को चारों तरफ से खेल लेते हैं इसका मतलब यह नहीं है इसका मतलब यह है कि अध्यापक मुख केंद्र बिंदु होता है और जो विद्यार्थी होते हैं जो सिक्षार्थी होते हैं जो अपने बिचारों को स्टुडेंट के समक्ष प्रस्तूत करते हैं जिस पर्टिकुलर पध्यापक व्याख्यान दे रहे होते हैं उससे समंधित अपने बिचारों का साब्धिक चहत्तर कख्षा में प्रस्तूत करते हैं चात्र संतों के सुनते हैं तो विचारों का प्रवाह कि धर से होता है अध्यापक से चात्र कीओ केंदबिंदु कौन है अध्यापक है अब आप समझ गये होंगे कि यहां शिक्षर-पधती ऐसा होता है जो अधिगम सिध्धान्त के प्रतिकूल होता है क्यों कि जब पूरी कख्षा में अध्यापक के ही सक्री है तो अध्यापक अपने अमसाग जैसा उसे उचित लगेगा या तो फिर अध्यापक को जो लगेगा किवल उस पर्टिकुलर पर अपने बिचारों को रखतर बात को समाप्त करता है लेकिन बालक कहां तक सेख पाया प्राय है इसकी अपेक्षा रहती है इसलिए अध्यापक केंद्रित दिश्चकोंड सिक्षन के नजरिये से देखें तो अधिगम सिध्धान्त के प्र अध्यापक क्या करते हैं सीखने की प्रक्रिया को निर्देशित करते हैं कि उसी बात छात्रों को सिक्षत या अन्य स्रोतों से प्रेसित जानकारी प्राप्त होती है मतलब अध्यापक केंद्रित दिश्चकोंड में छात्र को जानकारी कहां से मिलती है अध्यापक से या फिर अन्य स्रोतों से प्रेसित जानकारी प्राप्त होती है या तो अध्या स्विधान्त के अनकुल नहीं होता लेकिन सिक्षार्थी केंद्रित क्या है सिक्षार्थी केंद्रित सिक्षार्थी सक्री है और सीखने की गत विधिया सिक्षक द्वारा सुगम की जाती है सुगम मतब बता आसान मतब विध्यार्थी सक्री होते हैं और सीखने की जो गत करते हैं निरिक्षन करते हैं अपने अनुभों के द्वारा तब जाके कहीं कहीं निसकर्ष निकालते हैं अतर जो सीखते हैं वो स्थाई होता है तो छात्र अनुभों के माध्यम से सीखते हैं और सीखने के कारियों पर चिंतन करते हैं यह कैसे हो रहा है अर्थ निर्मार करते है जिससे बैचारी इस पश्टता प्राप्त होती है बैचारी मतना conceptual तो जब conceptual इस पश्टता प्राप्त होगी तो बालग जो सीखेगा वह जल्दी भूले करें तो पहले मैं साइड होता हूँ इतनी बाते आप नोट करेंगे कुछ आर बाते फिर प्रस्न करेंगे आप सभी को सुपसंद्या दर्सल हाँ डेली चलेगी कल जो क्लास रहा कुछ कि इंपार्टेंट मीटिंग जिसमें आपके हितों को ध्यान में रखकर कंड़क्ट हुआ था उसमें हम सभी लोग उपस्थित रहे जिसकारण कल की क्लास नहीं हुए निरंतर क्लासे सुंगी साम पाच बजे मैथेमेटिक्स की यह से संद्ध होगी इसके पहले चार बजे संस्कित की क्लास होती है बाकी रेगुलर क्लासेस जो अपने टाइन टेबल के अनुसार ही चलेंगी चलिए तिनी बाते होगी आईए कुछ और बाते देखते हैं सिक्षक इंद्र चलिए अब एक बात समझेगा जो अध्यापक केंद्रित कक्षा होती है इसमें उपदेश आत्मक मता अध्यापक पूरी बात वहां पर नहीं हुआ था जिसका रण यह अधूरा सावाक के लग रहा है इसमें क्या होता है अध्यापक एक प्रकास से उपदेश दे रहा होता है निर्देश दे रहा होता है लेक्षरे रहा होता है जिसके तहां निर्देश पुष्टकों व्याक्ष्णों आधिपर अधारियत होते हैं मैंने यही करणा कि अनकरी बिशकों में अध्यापक को डेलीवर करता है वहां समिलती है या फ brewerषDr. जानकरी किताबों के माध्यम से निटुकों या व्याख्षान लेक्षर देखे वहाँ से जानकारी मिलती है लेकिन जो छात्र के इंद्रित है इसमें परियोजना मतब परियोजना क्या होता प्रोजेक्ट क्या होता है यह करो और सीखो की सिध्धानपराधारिद होता है जो प्रोजेक्ट मेथड होता है यह करो और सीखो परबल लेता है अर्थात यह बालकों को स्वाध्याई बनाता है बालक खुद अध्यन करता है खुद निशकर्ष निकालता है मतब्द चातर केंद्र दिश्चकोण में वालक गत्य विधियों करके सीखता है और समस्या समाधान और गहन अधिगम की इक्षा होती है इसमें चातर केंद्र दिश्चकोण में शिक्षक जो है यहां सिक्षण नहीं में अध्यापक दिश्चोर की बात कर रहा हूं कि इसलिए नहीं है क्यूंकि मैं अध्यापक केंद्रित में अध्यापक जब व्याक्षान दे रहा होता है तो जैसा उसे उचीत लगता है या फिर उससे लगता है कि केवल इन महत्पूर्ण बातों पर चरचा करना ही सही है तो वह केवल उन महत्पूर्ण बातों को ही केंदर में रखके अपने विचारों को रख देता है लेकिन मैंने कहाना कि छात्र कहां तक स्いीक्षा होती है इसलिए सिक्षण और अधिगम की गत्विधियां प्रासंगिक नहीं होती लेकिन जो विद्यार्थी केंद्रित है छात्र केंद्रित का क्षा है इसमें अधिगम वास्तविक दुनिया में इस्थिस सीखने की रूप में प्रासंगिक है इसलिए अधिगम की अधिक प्रासंगिकता है क्योंकि बालक वास्तविक-दुनिया यह अपने परिवेश से ज्ञान को अर्जित करता है इसलिए यह अधिक प्रासंगिक है और यह उतनी प्रासंगिक नहीं है कुछ बाते और इसके बाद भी प्रस्ण करेंगे प्रस्ण नहीं करिए क्योंकि बस इतनी बाते थी यह पॉइंट आप लोग इसको पूरा का लेजेगा यह हमने अंतर बताया चात्र केंद्रित और अध्यापक केंद्रित में देखते हैं इसके प्रस्ण कैसे होते हैं यह यह चौथा प्रस्ण कि यह आगिया क्योंकि इसके पहले जो मैंने पहला प्लाश किया था उसमें दो तीन प्रस्ण हो चुके थे जहां पर मैंने पिछा प्लास बना था वह सबRe möglich तेख देखते चले था यह एक आईडिया लगे कि किस प्रकार से प्रश्वंपोचता है उत्तर करिएगा सिक्षार्थी केंद्रित कख्षा में जो सिक्षक होता है कि भी पुरी लेक्षर हो आज़ीं केंद्र टोट में सिक्षक डैस क्या करता है बताएं हमने कारना कि जो बिद्यार्थी केंदरित दिश्ची कोन है इसमें बालक अपने बैक्तिगत प्रेक्षर निरिक्षर अनुभव और गड़ना के आधार पर सीखता है जबकि अध्यापक क्या करते हैं बालकों का दिशार निर्देशन करते हैं मतब अ शिक्षार्थी के इंदित कख्षा में सिक्षा क्या होते हैं बच्चों को अधिगम सुभिधा के लिए एक दूसरे के साथ प्रतिसपर्धा करने के लिए प्रुच्षाहिद करेंगे नहीं प्रतिसपर्धा मतलब होता है कंपटीशन अधिगम सिध्धान्द के प्रत्कूल इ लेगी है न अच्चा शिखार्थी केंदित कक्षा में सिख्षक जो है व्यक्ट करेंगे क्या क्या आपने चात्रों से क्या करने उम्मिद गरते हैं औहовे उन्हें ऐसा काने के लिए दिशा निर्देष करेंगे क्या ये सही होगा या फिर लिखा है कि जो सिक्षक हैं ऐसे तरीके अपनाएंगे जिनसे सिक्षार्थी स्वयम अधिगम के लिए पहल करने के लिए प्रोथ सहित हूं या फिर सिक्षक मुख्य तत्यों की ब्याख्या करने के लिए ब्याख्यान विधी का उपयोग करेंगे और फिर अध्यापक केंदित दिश्चिकोण में यदि आप से पूछा गया होता अध्यापक केंदित कक्षा में सिख्षक क्या करता है तब यह क्योंकि अध्यापक केंदित कक्षा वो होती है जिसमें अध्यापक ब्याख्यान विधिकाव पयोग करता है मतलब लेक्षर देता है अप से एक पुनम्तिवारी और सिंपल सिंग संधी प्यादो प्रियंका गयत्री और नेहां कि देखे सिक्षार्थी केंद्रीत कष्षा में सिक्षक एसे तरीके अफनाइंगे जिनसे सिक्षार्थी खुद विध्यार्थी जो है को अधिगम उप्रजबिन उपागम मतद्यापक प्रस्ण बाल को से प्रश्ण करेंगे और एक स्थिति ऐसी आएगी कि भालत समझ जाता है कि यहां पे क्या होने वाल मताँ अध्यापक को मिलाके ऐसे तरीके अपनाएंगे जिससे जो विद्यार्थी हैं खुद अधिगम के लिए पहल करने के लिए क्या हो प्रोच सहीद हूँ लेकिन यहां पर यह चीज निगेटिव था देखिए वाला पास्टी था है पुर अध्यापक उन्हें एसा करने के लिए झिशा निर्देश झार करेंगे लेकिन यहां पर यह जो चीज escrito करेंगे कि अपने चात्रों से क्या करने के उम्मीद करतें नहीं बलकि ऐसी तरीके अपनाएंगे ऐसे प्रयास करेंगे कि बालक खुद सीखने के लिए प्रेरीद हो और निस्कर्स निकाले यह है सिख्षार्थी केंद्रित करख्षा कि चलिए आगे बढ़ते हैं के अठीए यहां पर सिख्षाक कंद्र पूश्ट हैं एक सिख्षाक कंद्रित दिष्टक Catholics की मुक्स बिश्च्था जो है क्या है अध्धियापक कंद्रित दिष्च्च्च्च कोंड के बारे हम बात होई इसमें अधियापक कंद्र française होता है वह अपने को नहीं का होगा ज्यान का स्रोत सिक्षक है हाँ बिल्कुल क्यूंकि अध्यापक ही अपने विचारों को प्रस्तुत करता है पूरी कक्षा में वही सक्री होता है तो इसका मतलत ज्यान का स्रोत कौन है अध्यापक ही है जब कंद्रबिंदु अध्यापक है तो ज्यान का स्रोत होते हैं कि इसलिए क्योंकि अध्यापकय पूरी कख्षा के दारान अपने विचारों को रखते हैं तो अध्यापक शक्री होते हैं और छात्र जो होते हैं पैसीललण autres जिसको कहते हैं मुउक स्रोता निज प्रकार से च्छत्र ये चात्रों को जानकारी देते अर्थाथ एक और दो दोनों सही है और डी बिकल्प बिल्कुर सही है अर्पना आकांक्षा सक्सेना और प्रियमका डी बिकल्प आर्थी इस तड़ी पतनी तब तक स्कॉल कर गया हागे पढ़ते हैं फिर देखते हैं नेक्स्ट अगली थियोर कि आदर्सगड़ी सिक्षक के गुण क्या है अभिध्यार्थी की रुचियों उनकी छम्ताओं का ख्याल लख्याँ आदर्स गणिशिक्षक वह है जो शिक्षार्थियों को मतब विद्यार्थियों को अपने विचारों को रखने की पूर्ण आजादी दे स्वतंतरता दे मतब यह सानी कि विद्यार्थी कुछ पूछे तो डाटके बैठा दे आदर्स गणी सिक्षकों हैं जो विद्यार्टियों को अपने विचारों को रखने का पुर्ण अशर दे बालक की छमताओं उनकी रुचियों का ख्याल लखें और विचय में अच्छी समझ के साथ विचय को प्रासंगिक बनाने की छमता हो मताँ आदर्स गणी सिक्षक हो है जिसमें विचय की अच्छी पकड़ तो हो ही साथ ही साथ उसको डेलिवर उसको व्यक्त करने का ब्योहारिक तरीका बहुत ग्यान है लेकिन ब्यक्त नहीं करें तो आदर्स गणी सिक्षक नहीं मानेंगे साथ शाथ उग्र सस्वोखाव नौ किना साथ विशेश कर कक्षा में दंडातमक स्वभाव बिल्कुल नौ हूं मतब आदर्स सिक्षक वो नहीं है जो कक्षा में बच्चों को डाटे या फिर दंडात्मक मतब पनिस्मेंट करे यह नहीं सरव सुभाव हो विचारों की मतब अभिवक्ति हो किसी भी आधार चाहे धर्म जाति लिंग रंग इन सब के आधार पे भेदभाव न करता हो साथ ही साथ कुछ और बाते जैसे आधर्सगरी सिख्षक हुआ है जो विभिन गोष्थी गोष्थी का मतलब होता है सेमिनार सेमिनार आधि में पार्टीसिपेट करें जो विभिन गोष्थी सेमिनार आधि में पार्टीसिपेट करें ताकि बालत के लिए और क्या अच्छा कर सकते हैं इस पर चर्चा तो यहीं कुछ बाते हैं आधर्सगरी अध्यापक के गुर्ण जो है अभिव्यक्ति की स्पष्टता विचारों की उच्छाह एवं उपलब्धजनक व्योहार उपलब्धजनक व्योहार मतलब सबके साथ समान व्योहार विशय पर पून आधिपत्य मतलब विशय पर अच्छी पकड़ हो साधी साथ विशय को प्रासंगी कि या व्योहारीक बनाने की चमता हो उत्तम नियंतर्ण सक्ति उत् संपन्नता का मतल समझें जब किसी पर्टिकुलर प्रसंग को बढ़ पढ़ा रहा हो तो अलग-अलग माध्यम अलग-अलग तरीके अलग-अलग साधनों का जैसे विभिन प्रियोग करनों का भली भादी प्रियोग करें और प्रियोगात्मक एवं अनसंधनात्मक प्रवित्ति कैसी टेंडेंसी हो कैसी नेचर हो प्रियोगात्मक मतल जो बालक को प्रियोग करने पर बल दे कि यह चीज कैसे हो रहा है अनसंधनात्मक मतलब खोज कराने की जिसमें छ अपटता मता किसी भी प्रकार का चलकपट से अलग और एक प्रस्ण देखें अब फिर अगली पर चले आगे बहुत महत्पूर्ण थियोरी है गणित के सिक्षक के पेसेवर विकास के लिए प्रोफेस्नल डेवलप्मेंट के लिए कौन सा वांचनी मता कौन सा डेजारेबल कौन सा रिक्वार रिक्वार नहीं है इन में से क्या जरूरी नहीं है आप ऐसे समझे क्या जरूरी नहीं है बताईए अगर राम नरेश भारती रंजन और संजे कुमार नहीं दक्तर चलिए है वह देखे मैं चुकि यह एज़र डेमो क्लास हम सभी लोग दे रहे तो थियोरी भी दे रहा हूं प्रस्ण भी ताकि यह प्लियर पता चले कि किस प्रकार के थियोरी के कैसे प्रस्ण होते हैं तो 20-20 में थियोरी है फिर आगे प्रस्ण भी है तो बताईए पैसेवर सिक्ष रहे हैं कि इसमें पूछा कौन सा वांचनिय नहीं कौन सा ज़रूरी नहीं इसमें लिखाया सिक्षक जो है विकास फैकल्टी डेवलप्मेंट के कारेकों में भाग ले देके मैंने अभी थोड़ी दे पहले यह पॉइंट अपने से मेंसन किया हमने कहा एक अच्छा सिक्ष करेक्मेंट का मतलब यही तो हुआ है कि सिक्षक जो है और क्या बहतर कर सकता है ऐसी सेमिनार में पार्टिस्पेट करें तो यह तो जरूरी है हमसे पुछा कौन सा वांचनिय नहीं है यह सब्द देखेगा यह तो जरूरी है यह तो टू है गड़ित की कार्यसालाओं और ग करना सिक्षन अधिगम के लिए साधनों को विक्सित करें यह पेसेवर सिख्षक जो सिक्षन अधिगम के लिए साधन विक्सित करें कि बालत किसकी माध्यम किस किस तरीके से सीख सकता है इसका मतलब गलत यह होगा लिखा है कि गड़ित के सिख्षक के पेसेवर विकास के ल के लिए अपने के सिख्षक और अन्य मतेर अपने वीद्य लीक इस शिख्षक के साथ अधिकतम वार्था लाब करें ताकि सीखने सीखने की प्रक्रिया और मजबूत हो सके कमीयों को दिष्टिकर रख कर उनका निवारण कर सके कि कहां पर कैसी चीजे और सुधार हो सकती तो हम लोग सी बिकल पर जाएंगे क्योंकि यही जरूरी नहीं है बाकि ABD जरूरी आते हैं कुछ अगले थ्रीपर देखें टापिक हम लोगों का चला है गडित की प्रकृती तो अब हेडिंग है गडित की प्रकृ इस बहुत इंपर्टेंट है और विसेशकर गडित की प्रकृती और एक पूछा जाता है गडिती में और थारडाओं की प्रकृती दोनों से बहुत प्रस्ट सीटेट में मनते हो, चाहे first paper हो, चाहे second, एक बार मैं फिर से इस प्रस्ट कर दूँ, primary में first paper में 15 प्रस्ट के और junior में 10 प्रस्ट सिक्षण के हैं और सिक्षण का पार्ठिकम लगभग एक ही है, तो यह जो पार्चल लाहा है, pedagogy का first and second दोनों paper के लिए, तो गणित की प्रकृति और धाड़ाओं की प्रकृति दोनों से बहुत प्रस्मनते हैं तो गणित के नेचर की बात करें तो आप क्या बताएंगे अच्छा मैं एक अपने से पिकल्प लिखता हूँ जबकि मैंने कोई थ्योरी नहीं बताया लेकिन आप आसानी सुत्तर कर लेंगे जैसे मैं पूछूं की गड़ी की प्रकृति क्या है पिकल्प तूं कठिन है कि लचीला है फ्लेक्सिबल मतर्ण न तो कठिन न तो सरल फ्लेक्सिबल है या फिर एक लिख देता हूँ सामानने के लिए नहीं नाट फार कॉमन कि सामानने के लिए नहीं और डी हमने रिखा सरल एवं अन्य बिद्याली पाठ्यक्रम की अपेक्षा सुद्रिड सरल एवं अन्य बिद्याली पाठ्यक्रम की अपेक्षा सुद्रिड मतर्ब मजबूत अभी दिखे मैं थ्यूरी से अटकर मैं एक सवाल लिया कि गड़ीत की प्रकृति क्या है कभी कभी हम क्या करते पता है अपने अनसार उत्तर देते अपने अनसार मतलब जैसे मालिया हमें सपोस्के मालिया हमें गडित नहीं आता तो हम कहते नहीं गडित की प्रक्रति कठीन है ऑनशार उत्तर नहीं होते हैं अच्छार शी नहीं होता है जिसके पिता जी पुरवज गडित पढ़ें करएंगे उन्हीं की संतान गडित पढ़ पढ़ पाए गरीस सब सीख सकते हैं गडित के लिए जिसके ने में गडित पाया जाता होगा उन्हीं की संतान गडित पढ़ेगी यहow Feel बड़े बड़े गड़ीतक्य हैं क्या हमसे अलग थे क्या Account margin to तनी चाहे महहंद को तक रामानवजन की बात करें राभट की बात करें महान गड़ी तग है हमसे अलग है क्यों यह तो लिखा है मैंने तो सरल और अनवाधयाली पाठीक के पैक्षा सुद्रिड इसली पता है क्योंकि मैं गड़ित पढ़ा रहो नहीं दरसल हैं गड़ित एक भासा है इसा की एक भासा है और भासा कभी कठिन नहीं होता क्योंकि भासा की grammar होती है grammar चीजों को और ब्युवस्थित systematic किमेटिक रखता है कि जैसे हम लोग हिंदी भासा देखते हैं तो हिंदी का ग्रामर पता है संग्या सुनाम विसेशन क्रिया विसेशन आधी अंगलेजी नौन प्रोनौन एड्जेक्टिव वरब पता नहीं क्या क्या तो ग्रामर क्या करता है चीजों को बेवस्ति सीखने मद क्योंकि गड़ी तर्कों पर आधारित है और तर्क को अच्छे से ग्रहन कर लेने के बाद जल्दी भूलता नहीं है इसलिए अन्य बिद्याली पाठ्षेकम की अपेक्षा सुधिड होता है क्योंकि अन्य बिद्याली पाठ्षेकम में फैक्ट जादा होते हैं इसलिए भूलन लेकिन इतिहास में नहीं कर सकते जैसे मैं कहूं कि गांधी जी का जन्म कब हुआ अब नहीं पता है तो कितना भी तरक लगा लिजे हमारे तरक से तो करिए कि उनके चन्म का कोई लेना देना तो होगा नहीं तो गणित की सररय है और अन्य बिद्याली पाठ्षेकम के पेश़ा क्या है सुधिड़ है आई ये बात करते हैं गणित की प्रकृति की क्योंकि इसे ब्याख्या की ज़रूत है जैसे हम कहते हैं कि याधहार प्रखास सुनने खो तो मान एक होता है तो एक ही क्यों होता है यहां अमूर्थ यह क्या है अमूर्थ ऺडिसकर 바꿨्या पाई यारी स्पार होता है और पाई यारी स्पार होता है यह तो अमुर्त है लेकिन क्यों होता है जब इसकी ब्याक्षा की जाएगी तब वह सही होगा क्या की बात करें क्या बताईएगा चलिए लिखा है कि गणित अच्छा दूसा पंट गणित अवलोकन के बजाए तर्क पर निर्भर करता है यही मैंने का ना क्यूंकि गणित कर देखने के बजाए यह तर्कों पर निर्भर करता है वश SEC कर गणित की प्रकृति की बात करें तो गरिथ हमें दुनिया को समझने में मदद करती है और हम गणित को सीखने के लिए दुनिया का उपयूग करते हैं बहुत बड़ी बात कार के ब्योहारी कुद्देश और इनकी आंतरिक रूच के लिए गनित का अध्यान किया जाता है कि कुछ पइंट और देखते हैं अभी अधाराओं की प्रकृति की जब बात करेंगे बड़े ध्यान सुसको सुनिएगा देखे गनित में प्रतिरूप प्रतिरूप को हम बोलते हैं पैटन इंग्लिस में पैटन बोलते हैं गनित में प्रतिरूप और सम्मंध का ध्यान सामिल है प्रतिरूप क्या होता है जैसे मैं कहा दूं कि पहले स्टेज में यहां तीन तीलि है अब बताइए चोथे स्टेज में कितनी तिलिया हूँ है चोथे में कितनी होगी यह प्रतिरूप कि जिसको पैटन कहते हैं पैटन कई प्रकार के होते तो गणित में क्या सामिल है किसका अध्यान सामिल है गणित में प्रतिरूप गणित की प्रकृति सरल एवं अन्य विद्याली पाठ्यक्रम के अपेक्षा सुद्रीड होता है। सुद्रिड का मतब यहां पर जल्दी भूलता नहीं है। कि इस उद्देश से यह हैं और गड़ित की प्रकृति जो होती है यह क्या होती है क्रमबद्ध होती है सिक्वेंस में गड़ित की प्रकृति क्रमबद्ध होती है याथार्थ होती है एक्जैक्ट गड़ित की प्रकृति क्रमबध यथार्थ और अधिक स्पस्ट होती है अधिक स्पस्ट आभियस होती है आभियस होती है और साथ ही साथ गड़ित की जो प्रकृति है तारकिक होती है लॉजिकल गड़ित की प्रकृति क्या होती है तारकिक क्यों कि एक भाणाएं और कई धाड़ाओं को जन्मा देती है मतरहिए कॉंसेटसे और कई कंसेट मंते हैं और ये तब ही संभू है रहे क्रम अब सोचिए गड़ित में यह डिकम बद्धता नहीं होता तो क्या एक नियम से हम दूसा बना पाते या दूसे से क्या तीसा बना पाते नहीं इसलिए एक से कई नियम मनते हैं क्योंकि गडित में क्रम बत्ता है जैसे हम जोड सीखते हैं तो क्या जोड का प्रियोग फिर आगे और कही नहीं होता क्या कई जगर होता है तो कहने का मतलब गणित का जब एक concept सीखते हैं तो वहां से और कई बनते हैं और ये तभी समभव है जब गणित में करमबतता होगी जैसे चैन ये चैन की क्या होती एक कडी दूसा दूसय से कडी 60 कडी जोड़ता है 30 से चौता तो इस तरीके से पूरा चैन मनता है इसी प्रकार गणित की एक धार्णा दूसलीकर स्भी जोडता है तो भी 2 प्याष्ट में पराबर यह ही पढहेंगे रहें रहां पखास सुने बराबर यहां होता है श्रस्तले का टो कहने का मतलब है कि के जो भी कॉंसेट्प होते हैं यहां सही है तो हजगा सहिए ऐसाने कि भारत में कुछ होगा तो चीन में कुछ होगा और जब यह सब होगी तो अधी कि प्रश्ट होगा है आए देखते हैं है अच्छ Associate स्बाइब की प्रकृति के बारे में लिखा है गनित की अपनी भास हूं सबसे पहले मैंने यही कहा कि सबसे पहले यहां भासा का अभिप्राय, अभिप्राय मतलब, यहां भासा का जो मतलब है किस्से है, गणती पद, गणती प्रत्य, गणती सुत्र, गणती सिध्धान्त और संक्यत मतलब चिन, इसको कहते हैं गणती पद का मतलब, प्रत्य को इंग्लिज में बोलते हैं concept, सुत्र को बोलते प्रिंसिपल और चिन को बोलते हैंज तो गणित का ग्रामर इनहीं पांच पर बेस से प्रत्य सुत्र सिध्धान्त और चिन इसलिए गणित जो है अन्यपीशियों के पेक्षा सुद्रिड होता है साथ गणित का ज्यान यह चीजे मैंने लिखाई यह थार्थ होता है क्रमवद भूलता नहीं है आईए देखते हैं कुछ प्रस्ण इसके गनित की प्रकृति को लेकर बताइए अब ये सवाल है तो आपने समझे लिया अब देखते हैं प्रस्ण डेली होगी और आगे मैं पूरेट टॉपिक के जो बहत्तपूर्ण थ्योरी है वो थ्योरी जैसे अभी पैमला लीबे की आप एलपस सिध्धान्त जाजपोलिया की समस्या समाधान न्यूमेन का तुरुटी विस्टेशन वैनहीलिया का जामती बिचार और कई प्रा बात करेंगे जैसे जियो बोर्ड का प्रियों कहा होता है टेन गाम का और बिंदु सीट डाट पटल क्या है जियो जेब्रा साफ्ट वेर क्या है और सबके पूरी विधिवद्बूद भी चर्चा होगी फिलाल अभी देखते ही यह लिखा निम्न में से कौनसी गडित की प्रकृति के अनुसार सही है गडित के अनुसार क्या सही है गडित की अपनी भासा है बिलकुल किसी भी गरती समस्या का केवल एक हल होता है गलत है क्यूंकि कई प्रश्ण ओपें इंडेट टाइप के होते हैं अभी आगे आप ओपें इंडेट भी पढ़ेंगे ओपें इंडेट होता है खुले अंत का प्रश्ण कई प्रश्ण गडित में ओपें इंडेट टाइप होते हैं जिसके एक सधी कुट्तर होते हैं जैसे मैं आपसे कह दूं कि कोई दो संख्या बताईए जिसका गुड़न फल 24 हो कोई दो संख्या बताइए जिसका गुड़नफर 24 हो क्या इस समस्या का केवल एखल होए नहीं एक गुड़ा 24 भी हो सकता है तो दो गुड़ा 12 भी हो सकता है तीन गुड़ा 8 हो सकता है तो चार गुड़ा 6 भी हो सकता है तो यह कहना कि किसी भी प्रस्ण का केवल एखल होता है तो यह गलत है क्योंकि कई सवाल open इंडेट टाइप के होते हैं और जितने भी open इंडेट टाइप के question होते हैं सब के कई एक सेधिक उत्तर है गणिती और धाड़ाय अमूर्थ होती हैं क्योंकि इसे ब्याख्या की जुरूत है तो सही है A और C सही है A और C बी बिल्कुल गलत है और B यहां भी है तो यह तीनों तो खुद ही गबरेट छेत्र के बाहार चले गए बचा तो वही देखते हैं अगला प्रस्ट गणित के स्वरूप नेचर गणित के नेचर के संद्रभ में कौन सा सही नहीं है बताए गणित के नेचर के बार लिखा है गणित में प्रतिरूप पैटन और समंध की पढ़ाई सम्मिलित है जी बिल्कुल और इसको हमने प्रतिरूप को बताया इसको पैटन कहते हैं और एक इसका एक्जामपल भी लिया था है न तो गडित में प्रतिरूप और सम्मंद की पढ़ाई समलीत है बिलकुल है गडित संख्याओं की पढ़ाई तक सिमित है नहीं नहीं यह यह गलत है है अब कहते अंग्रेशी केवल ABCD तक सीमित है तो क्या हम मानेंगे are उफो यह तो यह जो तक सीमित है गलत है लिए डजित में अमूर्ति करण और मानस दर्शन विज्वien सामील है मिल्कुल गडित में मानस दर्षन मतब विजुलाइजजेस्ट द्रिसी करन अमूर्थी करन सामिल है क्योंकि गडित के जितने भी 컨σεब्ट होते हैं सब समझने में मदद करती है और हम दुनिया को समझने के लिए गणित का अपयोग करते हैं मुठा है अनु दिक लिधा का मैं में से कौंञकतन सही नहीं है कौंसा कतन थाढ सरी लेक है जो अधिकांस अमूर्थ बखराएं सब्खरेस हो ब्लखतन ही और यह चीज़ बिल्कुल मल सब्सक्ठाप सब्सक्राब करनें गोगयinya जिस समाधान पर पहुचने का सिर्फ एक सही तरीका है यही चीज़ तो हमने थोड़ी देर पहले गलत किया किसी भी समस्या के समाधान तक पहुचने का केवल एक तरीका यह गलत है कि कई प्रस्ट नोपेन इंडेड होते हैं जिसके कई तरीके सुत्तर कर सकते हैं जो लोग पढ़या लेख नहीं सकते उन्हें भी गरती ग्यान होता है जो लोग पढ़या लिखें नहीं होते हैं उन्हें भी गरती ग्यान होता है कई आपको परिवेस में ही मिल जाएंगे जो पढ़े लिखे नहीं है लेकिन अभी कुछ रुपय का नोट दे दीजे बताईए कितना समान ले लीजे इतने किदर से तो बिल्कुल कैलकुलेसन करेंगे हां इतना हुआ और इतना बचेगा भी तो इसका मतब जो पढ़े लिखे नहीं है उन्हें भी उन्हें भी गंति ग्यान होता है यदि सामाजिक प्राड़ी है तो मतब जीवित है सामाजिक प्राड़ी है तो सब को कहीं कहीं गंति ग्यान होगा ही होगा देखे यह एक चे जोर बता दूं कि गणित वह भासा है जिसमें ब्यक्ति अपनी मात्र भासा के बाद जिस भासा का सरवाधिक प्रियोग करता है वो गडित ही है सही पूल लॉंग की नहीं है ये जिंदगी ही गुड़ा गडित का है व्यक्ति सुबह सो के उठता है राज सोने तक पूरा गुड़ा गड़ित में ही निकल जाता है कि आज इतने की ब्योस्था कल इतने की ब्योस्था कहने का बतल भी है कि ब्यक्ति मात्र भासा को छोण दे तो वो जिस भासा का स्वरवाधिक प्रियूग करता है वो क्या है गड़ित ही देखते हैं अच्छा ये गड़ित की अधिकांस उपसाखाओं में अंतर संबंध होता है हाँ गडित की जितनी भी अन्य उपसाखाई होते हैं कहीं कहीं सम्में connection होता है जुड़ा होता है तो यहां भी दूसा सही नहीं जो गलत है वहीं सही लगाई यह देखते हैं अगला प्रस्ण अच्छा प्रस्ण पर आए अ इसकी मैं बार-बार बात करा था इसको बिल्कुल माइन में रखियेगा कई जगह यूज होगा वह बात फिर से आ गई गई गडित में अधाडाओं की प्रकृति क्या है गड़ती और अधाडाएं अमूरते हैं क्योंकि इसे ब्याख्या की जुरूत होती है जब ब्याख्य आधाडा कर देंगे तब मूर्त होगा लेकिन अधाडा का मताव नियम गडित का जो भी नियम होता है क्या होता है चीपा ही तो होता है सब्सक्राइस सब्सक्राण आधाडाष के बांध गडती और अधाडाएं तारकीक होती हैं क्यूंकि गडित की जितने भी नियम सुत्र सिधानत बनते हैं किसी न किसी तर्क पर ही आधारित होते हैं यदि घंक आतन भुजा का क्यूब होता है तो इसके पीछे भी निश्चित तर्क है कि भुजा का क्यूब ही क्यूं होता है और कॉंसेप्ट के पीछे एक तर्क होता है बिना तर्क के आज तक कोई कॉंसेप्ट न बना है न बनेगा तो गर्णती और धाड़ा कैसे होती हैं तार्किक होती यह दो पॉइंट ध्यान रखेगा आईए बढ़ते आगे इसके अंतर के जो भी चीजे लिखा हो इसको आप प गर्णित किसके बारे में हैं तक्तियों के बारे में हैं फैक्ट कि देखे आपने यह दिखा कि गर्णती और धाड़ाएं किस तर्क पर आधारित होती है निगबनात्मक तर्क पर ऐसा मैंने क्यों कर देखे गड़ित के जो भी कॉंसेप्ट होते हो चीजे हम रटते ही तो है न और जितनी भी चीजे आप रटते हैं लग फैक्ट ही होता है और जो निगबनात्मक तर्क है इसी पराधारित होता है क्योंकि निगबन का मतलब होता है यह रटने प्रकेंद्रित विधी है इसलिए निगबन विधी को हम लोग learning centered method के नाम से भी जानते हैं निखमन विद्यकों किस नाम से जानते हैं learning centered method अब दिखे एक बात छोटी से एक्जांपल लेके इस बात को मैं express करता हूँ जैसे मैं आपसे कह दूँ कि किसी समचत्र भुज में भुजा के वर्ग का चार गुना दोनों बिकन के वर्ग के योग के बराबर होता है तो यह गडित की ओधाडा है ओधाडा मतलब कॉंसेट है जब मैं आपसे कहता हूँ कि किसी समचत्र भुज में भूजा के वर्ग का चार गुना दोनों विकन्के वर्ग के योग के बराबर उता है और यहीद का concept है और यह concept है यह both's right है तो हमें प्रकास से रठना हो से इसका मतर्थ किस तरकपड़ीद है निग्वनात्मक गणित में केवल निगमनात्मक प्रपाण ही स्विकार किये जाते हैं क्योंकि गणित तत्यों के बारे में यही चीज में नहीं लिखा इसको थोड़ा समसिएगा और एक सबसे महत्पूर्ण बात क्या गणती ओधाड़ाएं रैखिक नहीं होती रैखिक नहीं होती का मतलब यह है कि गणती और धाड़ाएं इसका मतलब यह है अर्थात अर्थात गणती और धारड़ाएं जटिल जालतंत्र बनाती है गणती और धाड़ाएं क्या बनाती है जटिल जालतंत्र गर्ति ओधाड़ाय क्या बनाती है जटिल जालतंत्र अच्छा बनानी नहीं बनाती है इसका मतलब समझें क्योंकि जैसे यह हो गया गणित का कॉंसेप्ट यह हो गया गणित के कॉंसेप्ट तो हो सकता है इसके दो सब कॉंसेप्ट हो हो सकता है इसके दो सब कंसेप्ट हो अब हो सकता इससे और कई कंसेप्ट बने या हो सकता इससे और बने तो कहने का मतलब यह होता है कि गणित की जो धाड़ात होती है यह कैसा तंत्र बनाती है जटिल जार एक से बने तो américyyक हो नहीं सकता रै freight का मतरब जब युकर्ष फालडा केवल एक पर ही केंद्रित होती रैखी क्या ऐसा है कि गडित का एक नियम के बाकी लगता ही है साודה ne क्यूंकि एक नियम कई से कई नियम मनते हैं तो गरती और यह गर्लटी ओधाडाये जटिल जाल तंत्र बनाती है अब देखते हैं इसके प्रस्ण कैसे बंते हैं इसका प्रस्ण देखें बताइए लिखा है गणित में औधाडाओं कॉंसेप्ट की प्रकृति के बारे में कौन सा सही नहीं है पताइए गणित के कोंसेट के बारे में क्या सही नहीं है औधाणओं के बारे म mijा लखा है गड़ित औधाणओं की प्रकृति अमूर्द इल्ग बिल्कुल 100 पर्संट गड़ित में अधाणओं रpekहर रूप से विवस्थित होती है यही गलत है यह फालस है गड़ती औधाणओं प्रकृत से तर्क संगत होती होती है तर्क पर धनित होती है गडित में अधाडाय निक बीवेचन और निगमनिक तरकड़ापर अधारीत होती है बिल्कुल सभा तो गलत क्या है कि आ अची से पूर्य पॉरेंट आप서 पढ़े रहे है चलिए इस प्रस्ण के लिए आप उत्तर करेंगे क्योंकि गड़ित में अधाड़ा की प्रक्रति आप पर चुके हैं तो यह हुमोर्क के रूप में मैं दे रहा हूं अगली क्लास जब मैं करूंगा तो थौट की बात होगी और थौट में दो प्रकार के थौट कनवर्जेंट और डाइवर्जेंट की बात होगी इसके अंतरगत बंद अंत वाले प्रस्ण मनते हैं और जो डाइवर्जेंट हैं इसके अंतरगत खुले अंत वाले प्रस्ण मनते हैं और लगभग लगभग पेपर में खुले अंत और बंद अंत के सव स्वाल बराबर देखने को मिलते हैं तो एक बहुत ही इंपर्टेंट थियोरी होगी यह गडित में सोच के तरीके अभी सारी और अपसारी तो इसकी सुरुवात अगली क्लास में करूंगा इसका उत्तर आप सभी लोग कमेंट बाक्स में बात में देंगे आज इतना ही मुलाक झाल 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 झाल